ferozepur jhirka से कांग्रेस विधायक Mamman Khan को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। दरअसल Mamman Khan को Nuh Court ने दो दिन की और पुलिस रिमांड पर भेज दी है। चौदह सितंबर की रात पुलिस ने Mamman Khan को राजस्थान से गिरफ्तार किया था, जिसके बाद Mamman Khan को पुलिस ने पंद्रह अगस्त को Nuh Court में पेश किया था। इसके बाद आज फिर से नूह पुलिस ने Mamman Khan को कोर्ट में पेश किया। सी जे एम जोगेंद्र सिंह की अदालत में दोनों पक्ष के वकीलों की बहस पूरी हुई, जिसके कुछ देर बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। इस पेशी के दौरान पुलिस ने तीन अन्य मुकदमों में शामिल होने में जांच करने के लिए रिमांड मांगा था। Mamman Khan पर आरोप है कि उन्होंने नूह हिंसा को भड़काया, जिसको लेकर नूह के नगीना पुलिस स्टेशन में उनके खिलाफ एफ I R भी दर्ज की गई थी। इसके साथ ही Mamman Khan पर यह भी आरोप है कि नूह में हिंसा फैलाने वालों के वो संपर्क में थे। बहरहाल अब देखना ये होगा कि जिस तीन अन्य मुकदमों को लेकर ये रिमांड बढ़ाया गया है, उसको लेकर अब क्या खुलासा होता है। नूह से कासिम खान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा तक।